हाय एवरीवन, आज हम देखेंगे कि composition scheme और रेगुलर स्कीम में क्या डिफरेंस होता है, प्रैक्टिकली मतलब क्या डिफरेंसेस आते हैं, और composition scheme आपके लिए क्यों बेनिफिशियल है, रेगुलर आपके लिए क्यों बेनिफिशियल होती है, मतलब किस केस में composition scheme ऑप्ट करनी चाहिए और कौन से केसेस ऐसे हैं जहाँ पे आपको रेगुलर स्कीम ऑप्ट करनी चाहिए। प्लस माइनस मतलब बेनिफिट और लॉस होते हुए भी लोग क्यों एक स्कीम को छोड़कर दूसरी स्कीम में जाते हैं, मतलब इन दोनों से रिलेटेड जो भी प्रैक्टिकल चीज़ें होती हैं डिसीजन मेकिंग में, वो हम यहाँ पे कंसिडर करेंगे। थ्योरी वाले पार्ट पे नहीं कि डेफिनेशन क्या है वो सब चीज़ें नहीं करेंगे, उनको बस प्रैक्टिकल में आपको क्या ज़रूरत पड़ती है उन चीज़ों को देख के हम कवर करेंगे। अब यहाँ पे इस चीज़ को सबसे पहले हमें समझना है कि लास्ट वीडियो में, इससे पहले अगर आपने वीडियो देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो कोई बात नहीं, इसके बाद आप कवर कर लीजिएगा। उसमें हमने देखा था कि एक जो ट्वेंटी लाख या फोर्टी लाख की हमारी रजिस्ट्रेशन की लिमिट होती है, कि नॉर्मली कहा जाता है कि अगर आपका टर्नओवर ट्वेंटी लाख या सर्विस के केस में या गुड्स के केस में फोर्टी लाख क्रॉस करता है तो उसके बाद में रजिस्ट्रेशन लेना आपके लिए कंपलसरी हो जाता है, ठीक है। उससे नीचे अगर आपका है तो ये आपके लिए ऑप्शनल है, करेक्ट है। बट इसमें कुछ अलग अलग केसेस होते हैं, जैसे इंटर स्टेट अगर सप्लाई कर रहे हो तो आपको ये टर्नओवर नहीं देखना होता है, फिर तो आपको रजिस्ट्रेशन लेना ही होता है गुड्स के केस में। तो उन सारी चीज़ों को हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था। तो यहाँ पे जो कंपलसरी है रजिस्ट्रेशन लेना, तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कंपलसरी है तो वो तो रजिस्ट्रेशन लेना ही लेना है, मतलब वहाँ पे तो अभी ना लेने का कोई मतलब ही नहीं बनता। फिर ये वाला जो पार्ट होता है ऑप्शनल, यहाँ पे गवर्नमेंट कह रही है आपकी मर्जी है, गवर्नमेंट हमें नहीं कह रही है कि gst में रजिस्ट्रेशन लो, बट अगर आपको लेना है तो आप ले सकते हो, अदरवाइज रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ना लेने के बहुत सारे फायदे होते हैं, मतलब क्योंकि रजिस्ट्रेशन लेने के बाद आपको पूरी रिटर्न फाइल करनी होती है, सारे अकाउंट्स वगैरह प्रिपेयर करने होते हैं, बट फिर भी क्यों लोग ऑप्शनल होते हुए भी, जबकि गवर्नमेंट नहीं कह रही है कि आपको gst registration लेना है, तब भी लोग क्यों यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं, उनको क्या बेनिफिट्स को देखते हुए वो डिसीजन लेते हैं कि रजिस्ट्रेशन लेना है, उसके बारे में हमने प्रीवियस वीडियो में कवर किया था। चलो ये वाला जो पार्ट है ये ऑप्शनल वाला, ये तो हमारा प्रीवियस वीडियो में डिस्कस हो गया। अब बात आती है हमारे लिए कंपलसरी वाला, composition नहीं है ये कंपलसरी है, ठीक है, कंपलसरी। तो रजिस्ट्रेशन लेना कंपलसरी है, मतलब अब तो रजिस्ट्रेशन लेना ही लेना है, ना लेने के कोई क्वेश्चन होता ही नहीं है। अब जब कंपलसरी होता है ना तो इसके ऊपर दो पॉइंट आते हैं। एक तो क्या होता है, अगर आपका टर्नओवर, आपका टर्नओवर कितना है, डेढ़ करोड़ का तक का है, यानी कि पहले तो आप देखोगे कि ओके बीस लाख या चालीस लाख क्रॉस कर दिया, हाँ गुड्स के केस में चालीस, फोर्टी लाख और सर्विस के केस में ट्वेंटी लाख। कुछ स्पेसिफिक स्टेट्स हैं जहाँ पे इसकी लिमिटेशन फिफ्टी परसेंट है, अदरवाइज नॉर्मली ट्वेंटी लाख फोर्टी लाख रहता है। तो फोर्टी लाख क्रॉस कर गया तो आप अब रजिस्ट्रेशन कराना तो पड़ेगा। अब आपको ये देखना है कि आपको composition registration लेना है या रेगुलर वाला लेना है। यहाँ पे ये आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम पे डिसीजन लेना होता है, गवर्नमेंट आपको चॉइस देती है।
अगर डेढ़ करोड़ से ऊपर का आपका टर्नओवर है, आप टर्नओवर मतलब नॉर्मल लैंग्वेज में, बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में कहूँ तो आप उसको सेल कह सकते हो, ठीक है। 1.5 सीआर से ऊपर का है तो फिर तो आपको रेगुलर ही registration लेना है। तो एक चीज़ समझ में आई कि ठीक है, अगर हमारा वन C R, one point five C R से ऊपर का है तो, तो फिर कोई डिसीजन मेकिंग वाला डाउट ही नहीं है, मतलब फिर तो हमें regular registration लेना ही है। एक चीज़ और, ये वाली लिमिट सर्विस के केस में नॉर्मली 75 लाख रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमारा जो आज का डिस्कशन होना है वो पॉइंट होना है ये वाला, मतलब जब आपका टर्नओवर 40 लाख क्रॉस कर गया लेकिन डेढ़ करोड़ से नीचे है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक ऑप्शन दिया है कि आपसे पूछती है आपको composition scheme में जाना है या रेगुलर के केस में जाना है। तब आपको एक ये डिसीजन लेना होता है, तो कहाँ पे आपको ज़्यादा बेनिफिट रहेगा उस चीज़ के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। चलो, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि composition scheme जो है वो नहीं ले सकते हो, नहीं ले सकते हो अगर आप आइसक्रीम मैन्युफैक्चरर हो, अगर आप पान मसाला मैन्युफैक्चरर हो या आप टोबैको मैन्युफैक्चरर हो, तो आप composition scheme में registration नहीं ले सकते हो। ये बात समझ में आई? तो अगर आप इनमें से कोई चीज़ मैन्युफैक्चर कर रहे हो तो आप composition scheme नहीं ले सकते हो। इंटर स्टेट सप्लाई कर रहे हो तो भी आप registration नहीं ले सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप सेल कर रहे हो, सप्लाई मतलब यहाँ पे नॉर्मल लेमैन लैंग्वेज में मैं बताता हूँ, तो सेल एक्चुअली सप्लाई की डेफिनेशन बहुत वाइड है, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें कवर होती हैं। उसको सेल कहना टेक्निकली तो गलत होगा, बट सिंपली अगर हम मान के चले तो सेल बोल सकते हैं डे टू डे लैंग्वेज में। अगर आप सेल कर रहे हो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, ठीक है, दूसरे स्टेट में, फॉर एग्जांपल आपका बिजनेस उत्तराखंड में है और आप सेल कर रहे हो महाराष्ट्र में, ठीक है, तो आपकी इंटर स्टेट सेल हो गई, तो आप composition scheme नहीं ले सकते हो। आपको क्या लेनी होगी, रेगुलर स्कीम में ही registration लेना होगा। इस चीज़ को ध्यान रखना, बहुत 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 सारे डाउट्स आते हैं। ये आपका सप्लाई के ऊपर मैटर करता है, आउटवर्ड आप सेल क्या कर रहे हो, आप परचेज कहाँ से करते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो अगर आप, अगर आप, मैं एक एग्जांपल के साथ आपको बता देता हूँ, आपने, आप हो उत्तराखंड से, ठीक है, आपका बिजनेस है उत्तराखंड में, आपने परचेज करी है लेट से महाराष्ट्र से, ठीक है, सेल करी है उत्तराखंड के अंदर ही, क्या आप composition scheme में registration करा सकते हो? यस, करा सकते हो। मुझे परचेज को तो देखना ही नहीं है, मुझे किसको देखना है, अपनी सप्लाई को, अपनी सेल को। वो सेम स्टेट में है क्या? यस, उत्तराखंड टू उत्तराखंड है तो registration लगा सकता हूँ। अगर मैं सेल किसी दूसरे स्टेट में कर रहा होता, फॉर एग्जांपल हरियाणा में कर रहा होता, तो फिर मैं registration composition में नहीं ले पाता, फिर मुझे क्या लेना होता, रेगुलर में ही, उसमें रेगुलर में जाना पड़ता, ठीक है। फिर ये कैजुअल टैक्सेबल पर्सन होते हैं, एनआरटीपी होते हैं। अगर आप देखो, मैं आपको इस वाली वीडियो में इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन में नहीं जाऊंगा क्योंकि प्रैक्टिकली इनकी रिक्वायरमेंट बहुत रेयर पड़ती है, ठीक है। अगर आपको एक अच्छे लेवल पे डील कर रहे हो तो, क्योंकि आप ये वीडियो देख रहे हो तो I don't think कि आपको इसकी रिक्वायरमेंट रहेगी। अगर आप देखना चाहो तो ये अपने आप में एक सेपरेट टॉपिक हो जाता है, कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और एनआरटीपी, तो आप इसको थोड़ा सा रिसर्च कर सकते हो, बट इसकी नॉर्मली इतनी ज़रूरत पड़ती नहीं है। अब यहाँ पे इसका मतलब, अब मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। क्या क्वेश्चन आते हैं कि सर आ, हमारा ना स्क्रैप का काम है, मतलब आपका है या आपके क्लाइंट का स्क्रैप का काम है, उनका ना टीचिंग का काम है, वो शॉप है उनकी, उनका ये चीज़ मैन्युफैक्चर करते हैं, फॉर एग्जांपल वो क्लोथ्स मैन्युफैक्चर करते हैं, क्या वो composition में ले सकते हैं? अरे आप सिंपल सा ये देखो, क्या ये कंडीशंस जो हैं इनके हिसाब से वो इनएलिजिबल हो रहे हैं क्या? नहीं हो रहे हैं ना। मतलब आइसक्रीम, पान मसाला, टोबैको या एक स्टेट से दूसरे स्टेट में सेल, बस ये चार चीज़ें अगर नहीं है तो वो composition scheme में registration ले सकते हैं। एक्सेप्शनल कभी कोई नोटिफिकेशन आ जाती है, कुछ आ जाती है तो that's a different thing, otherwise इसके अलावा लगभग सभी बिजनेस composition scheme लेने के लिए एलिजिबल होते हैं। बात यहाँ तक समझ में आई। तो पहले तो क्या देखना होगा आपको, देखना होगा ओके आपका बिजनेस क्या है, हाँ डेढ़ करोड़ से नीचे नीचे है ना, ठीक है। अब आपको registration के टाइम पे composition या रेगुलर स्कीम में से एक स्कीम सेलेक्ट करनी होगी। अब composition scheme सेलेक्ट करने में क्या होगा, आपको ये देखना होगा कि कहीं आप डिस्क्वालीफाई तो नहीं हो रहे हो composition के लिए। अगर डिस्क्वालीफाई हो गए फिर तो भाई अब ऑप्शन ही नहीं है, गवर्नमेंट ने मना कर दिया कि composition आप ले ही नहीं सकते, तो फिर तो आपको किस में जाना होगा, रेगुलर में जाना होगा। बट अगर इसमें से आप डिस्क्वालीफाई नहीं होते हो तो ठीक है, अब आप composition को कंसिडर कर सकते हो, आगे देख सकते हो composition में फ़ायदा है या नहीं है। अब एक कमाल की बात बताऊं, अभी तक भी मैंने composition का आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं बताया कि composition और रेगुलर में फ़र्क क्या है, क्योंकि वो चीज़ें अब आपको यहाँ पे समझ में आएगी। composition के केस में जिस टाइम पे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, गुड्स के केस में सिर्फ आपको एक परसेंट GST चार्ज करना होता है, सिर्फ एक percent. C G S T S G S T होता है जैसे, तो point five percent, point five percent हो गया, टोटल मिला के एक परसेंट हो गया। रेस्टोरेंट्स जहाँ पे आप सर्विस में अल्कोहल सर्विस नहीं कर रहे हो, अल्कोहल नहीं सर्व कर रहे हो, तो उस केस में आपको सिर्फ पाँच परसेंट चार्ज करना होता है। और बाकी जितनी बची हुई सर्विस है, यानी कि रेस्टोरेंट जहाँ पे ऊपर वाला मतलब ये वाला क्राइटेरिया अगर है तो उसके लिए तो पाँच परसेंट है, उसके अलावा बाकी ए टू जेड आप कुछ भी सर्विस दे रहे हो तो वहाँ पे छः परसेंट आपको टैक्स चार्ज करना होता है। अब आपके माइंड में आएगा कि सर ये तो बहुत बढ़िया चीज़ होगी, यहीं पे मेन डिफरेंस आ जाता है। क्या अगर आप रेगुलर होते हो, मतलब नॉर्मल, रेगुलर मतलब आप नॉर्मल registration लेते हो जो कि नॉर्मली चलता है, वहाँ पे आपको हर गुड्स के केस के हिसाब से, हर गुड्स क्या है, सर्विस क्या है, उसके हिसाब से रेट फाइंड करना पड़ता है और फिर आपको उतना ही उसके ऊपर gst चार्ज करना पड़ता है। जैसे नॉर्मली गुड्स और सर्विसेज के केस पे 18 परसेंट मैक्सिमम आइटम्स पे 18 परसेंट तक जाता है। बात समझ रहे हो कितना? 18 परसेंट का gst जाता है। और यहाँ गुड्स के केस में आपको कितना देना पड़ रहा है, कोई भी गुड्स सेल कर रहे हो सिर्फ कितना, एक परसेंट। तो आप कहोगे कि सर composition ही सबके लिए बढ़िया है, कोई तीन परसेंट पे क्यों जाएगा, मतलब ठीक है, मतलब एक परसेंट का तो ऑप्शन ही नहीं होता है ना, फिर तो कुछ भी आप टैक्स दे रहे हो, बारह परसेंट दे रहे हो, अठारह परसेंट दे रहे हो, कुछ भी दे रहे हो, तो वहाँ पे तो आपको टैक्स ज़्यादा ही जा रहा है रेगुलर में। composition में तो क्या ही एक परसेंट में देना पड़ रहा है। मगर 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 एक बहुत बड़ा इसमें क्रोकोडाइल है, मगरमच्छ है। मगर क्या, composition में आपको आईटीसी, अरे भाई आई छूट गया, आईटीसी नहीं मिलेगा। मतलब जो परचेस करते टाइम आपने एक्सपेंसेस किए थे, जो gst आपने परचेस के टाइम पे पे किया था, वो वापस नहीं मिलेगा। इस केस में जो ये होता है रेगुलर वाला, नॉर्मली यहाँ पे आपको आईटीसी मिल जाता है, जो आपने एक्सपेंस किए होते हैं उसका आईटीसी आपको मिल जाता है। थोड़ा सा भी प्रैक्टिकली इस चीज़ को एग्जांपल को कंपेयर करके भी देखेंगे तो यहाँ पे ये चीज़ का फ़र्क आता है। अब बात आती है तो सर टोटल मिला के composition किस किस के लिए बेनिफिशियल है। देखो composition में ना टोटल मिला के चार पॉइंट्स होते हैं, आप जिसके बेस पे डिसीजन लोगे कि composition लें या नहीं लें। इतना तो समझ में आया। composition में क्या हुआ, टैक्स रेट लो हो गया, एक परसेंट, पाँच परसेंट और छः परसेंट आ गया। रेगुलर में ये जो होता है अट्ठारह परसेंट नॉर्मली होता है, ट्वेंटी एट परसेंट तक भी जाता है, है ना, डिपेंड करता है क्या प्रोडक्ट है आपका, उसके हिसाब से जाता है। दूसरी चीज़ क्या हुई, इसमें आईटीसी आपको नहीं मिलता है, यहाँ पे आईटीसी मिल जाता है। तो यहाँ पे ये वाला फ़ायदा तो किसमें है, रेगुलर में, ये फ़ायदा किसमें है, composition में। इसीलिए तो डिसीजन मेकिंग मुश्किल होती है कि आपको देखना होता है आपके लिए क्या ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो देखो composition का पहला बेनिफिट क्या है कि ये ईजी है और आपको लेस रिकॉर्ड्स प्रिपेयर करने पड़ते हैं। ईजी क्यों है, क्योंकि एक तो आपको फाइंड आउट नहीं करना पड़ा कि किस गुड्स पे किस सर्विस पे क्या gst का रेट है। आपने डायरेक्टली उठाया एक परसेंट या छः परसेंट जो भी था वो आपने चार्ज कर दिया, उस पर बात खत्म हो गई। दूसरा, आपको बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं प्रिपेयर करने रहे क्योंकि आईटीसी आपको लेना नहीं है, तो परचेज की कैलकुलेशन नहीं करनी हुई कि क्या परचेज करा था, कितना gst था, वो टू बी में रिफ्लेक्ट हुआ नहीं हुआ, उसका क्रेडिट लिया नहीं लिया, छूट तो नहीं गया, ये सारी टेंशन आपकी फिनिश हो जाती है। रिटर्न भी आपकी क्वार्टरली फाइल होती है, ठीक है, क्वार्टरली रिटर्न फाइल होती है, तीन महीने में एक रिटर्न फाइल करनी है, जितनी सेल हुई सेल के ऊपर टोटल उठाया, एक परसेंट चार्ज किया, हो गया फाइल। आपको टैक्स इनवॉइस वगैरह कभी उतनी मतलब करनी होती है, और टैक्स इनवॉइस नहीं होती, बिल ऑफ सप्लाई होता है, तो वो सारी चीज़ें भी आपको कंपेरेटिवली ईजी हो जाती हैं।
ये आपके लिए अच्छा है अगर आपके पास आईटीसी नहीं है या बहुत कम आईटीसी है, क्योंकि यहाँ पे देखो ना रेगुलर वाले में फ़ायदा ही क्या है, एक तो टैक्स तो ज़्यादा लगाना पड़ रहा है तो नुकसान ही है। फ़ायदा क्या था यहाँ पे आईटीसी का, कि हमें आईटीसी लेना पड़ता है। बट मान के चलो आपके पास आईटीसी है ही कितना, ज़ीरो, तो ये भाई यहाँ पे composition में हो या रेगुलर में हो आपको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। इधर भी ज़ीरो है इधर भी ज़ीरो है, तो भाई इधर तो हमारे लिए रेट कम है, है ना, इधर हमारे लिए रेट कम है, तो हम किस में चले जाएंगे, composition में चले जाएंगे। तो फिर composition आपके लिए फ़ायदेमंद हो गया, या है तो बहुत नॉमिनल सा है, तो बाकी बेनिफिट आपको ज़्यादा दिख रहे हैं कि टेंशन कम है प्रिपेयर करने की, तो आप composition में चले जाओ। दूसरी चीज़ क्या होती है, हम इसको क्यों नहीं जाते हैं, इन दो केसेस में हम रेगुलर में जाएंगे, हम composition को कंसीडर नहीं करेंगे। ऊपर वाले दो के कारण क्या होगा, हम composition को सेलेक्ट करेंगे, नीचे वाले दो के कारण हम किसको सेलेक्ट करेंगे, रेगुलर को सेलेक्ट करेंगे। क्या चीज़, आईटीसी फॉर फ्यूचर। आपने प्रीवियस वीडियो देखी होगी तो उसमें मैंने आपको समझाया था। या फिर रिफंड के केस में हम रेगुलर को कंसिडर करेंगे। जब आपका ना आईटीसी बहुत सारा होता है आपके पास, तो आप रेगुलर में जाओ, क्योंकि हो सकता है रिफंड का देखो बहुत रेयर केस बनेगा, लिमिटेड केसेस में होते हैं, बट हो सकता है अगर आप एलिजिबल हो रहे हो तो आपने जो परचेज के टाइम पे जो gst पे किया था उसका पैसा आप अपने बैंक में वापस रिफंड क्लेम कर सकते हो, बहुत लिमिटेड केसेस होते हैं। अब इस चीज़ को समझते हैं, ये वाला जो पॉइंट है लास्ट वीडियो में भी हमने देखा था, इस वीडियो में मैं आपको एक बार थोड़ा डिफरेंटली उसको समझा देता हूँ। यहाँ पे इस तरह से मान के चलिए कि जो बिजनेस नॉर्मली क्या होता है, जब बिजनेस नया स्टार्ट होता है ना, एक्सपेंसेस बहुत हाई होते हैं, आपको पूरा ऑफिस स्टार्टअप करना होता है, फर्नीचर लेना होता है, आप गैजेट्स भी लोगे, बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं। तो नॉर्मली उस टाइम पे तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने परचेज करी, रेगुलर के अंदर बता रहा हूँ क्या फ़ायदा होता है, क्योंकि हम composition छोड़ के रेगुलर में चले जाते हैं कि उस चीज़ को, ठीक है। परचेज करी आपने ट्वेंटी लाख की, इसके ऊपर हम मान के चलते हैं gst था दो लाख का, दस परसेंट का कोई रेट नहीं होता है, इजी कैलकुलेशन के पर्पज से सिर्फ हम इसको समझ के चल रहे हैं। आपने सेल्स करी, ठीक है, आपने सेल्स करी लेट से वन लाख रुपीज़ की, इसके ऊपर gst हमने फिर वही टेन थाउजेंड मान के चले, टेन परसेंट का रेट नहीं होता, दस हज़ार रुपये हो गया, ठीक है। अब टोटल मिला के क्या हुआ कि आप रेगुलर में अगर हो, अगर आप किस में हो, रेगुलर में, तो रेगुलर में क्या होगा, आप गवर्नमेंट को दोगे दस हज़ार रुपये और गवर्नमेंट से वापस ले लोगे कितने, दो लाख रुपए, यानी गवर्नमेंट आपको एक्स्ट्रा कितना पे कर रही है, one point nine lakh rupees. तो ये आपके पास फ़ायदा हुआ किसमें, रेगुलर में, कि ये पैसा या तो रिफंड हो जाएगा अगर आप रिफंड के लिए एलिजिबल होते होंगे, जो कि लिमिटेड केसेस होते हैं। रिफंड नहीं हुआ तो भी कोई दिक्कत नहीं, कल को आपको उम्मीद है कि आपका टर्नओवर बढ़ेगा, आपका टर्नओवर लेट से वन पॉइंट फाइव सी आर से ऊपर चला जाएगा, फिर तो रेगुलर में जाना ही जाना है ना। तो आपने क्या हुआ, पहले साल में ये अपना कलेक्ट कर लिया 1.9 लाख रुपीस, ये आपने इकट्ठा कर लिया पहले साल में। अब इसको क्या होगा, नेक्स्ट ईयर में, एक साल बाद, दो साल बाद, जब आपका क्या हुआ, आप हाई टर्नओवर पे चले गए, आपके डेढ़ करोड़ से ऊपर चला गया, तो ये 1.9 लाख रुपीस आपका उस टाइम पे यूटिलाइज हो जाएगा, आपको पैसा गवर्नमेंट को एक 1.9 लाख रुपीस कम पे करने पड़ेंगे। अगर आप चले जाते composition में, बात समझो, अगर चलते composition में परचेज किया, परचेज करने पे 20 लाख रुपए दिए, 20 लाख रुपए देने पर आपने 2 लाख का टैक्स था, ठीक है, मतलब इसके ऊपर gst आपका चार्ज हुआ, composition हुआ, composition पे आपका कितना था, मैंने 1 लाख लिया था शायद ना, 1 लाख, हाँ सॉरी, 1 लाख की आपकी सेल हुई और इसके ऊपर आपने 1% चार्ज किया, एक हज़ार रुपये आया, ठीक है। अब गवर्नमेंट को ये आपको अपनी क्या करना पड़ेगा, पे करना रहेगा। एक हज़ार रुपये क्या करोगे, गवर्नमेंट को आप पे करोगे, और ये क्रेडिट तो आपको मिलेगा ही नहीं, क्यों, हमने देखा आईटीसी मिलता ही नहीं है। तो शॉर्ट में अगर मैं आपको सारी बात एक बार रिपीट करूं तो composition अच्छा है क्योंकि इजी है, composition अच्छा है अगर आपके पास आईटीसी नहीं है या ना के बराबर है, बट composition बुरा है अगर आपको आईटीसी आपके पास काफ़ी है और आप फ्यूचर के लिए उसको सेव करना चाहते हो, और अगर आप रिफंड के लिए एलिजिबल होते हो तो भी आपके लिए composition बेकार है और रेगुलर आपके लिए अच्छा है। मुझे लगता है आपको अच्छे से सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियर हुआ हो। डाउट्स होंगे आप कमेंट करना, मैं कोशिश करूँगा रिप्लाई करने की। बाकी तो कोर्सेज़ हैं, आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, CA Piyush Gupta dot com पे जाके आप देख सकते हो या ऐप डाउनलोड कर सकते हो CA Piyush Gupta, वहाँ आपको इन डेप्थ सारे कोर्सेज सीखने को मिलेंगे, 25 प्लस कोर्सेज हैं इस टाइम पे, ठीक है। Bye bye.